नमस्कार दोस्तों आप शभी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 और 16 दिशंबर के आपकी राशी के महाराश्वी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी श्मी वर्तिटे है या फिर एनिवर्चरी है आप शभी आप दिन दुगनी रात उच्वागने दरेके करें तो आई दोस्तों से के शाथ बात करते हैं याश में गरों की तदी कैसे होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इन्हें शभी का शुराब की राशी पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर याश में आपको सावधने नह होगा और आकिर कौन-कौन श्रीकारी आपके लिए बागी चलिए होंगी दोस्तों यहश में आपका लव-लाइब कारेंगे और सुरूं से लेकर अंत तक ज़रूर देखें दोस्तों बीडियो के अंत में बहुत याच्छी उपाए है जिनिया आपकर किन दो को और बेज्या जबादा लाबगारी बना पाएंगे उससे पहले दोसें दिया चैनल पर नए हैं तो दोस्तों को भी सब्सक्राइब कर लें शाथ यह बैल आइकन को प्रीश करकी ऑल पर श्लेट कर दें तो आई दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गराओं के सिद्धी के बारे में 252 दिशमर के बात कर रें तो विद्धो़ार का दिन होगा शुक पास की दुआS एटी रहे गी उर दोस दिन भर्ली नाम का नच खत रहेगा इसगयँ दिन योग की बात करें तो दोस्तों दिन शिवर नाम का शुब योग रहेगा और यह योग आपकी कैर सेथन करीं और आ दोफो अगले दिन 16 देशमर के बात करें तो दोसों गुरू वार का दिन होगा शुकल पाश्की तरुदाश्य तिति रहेगी और दोसों दिन भर नी नाम का नचत रहेगा और दोसों इन शीव कर दोस्तों यश में पिता और राजबक्षि लाव का फरवल योग है खोईवी पर्तिष्टा और पद पुना प्राप्त होगा दोस्तों लिवे निरले शही होंगे जमिन ज्यादात के मावलों में यश में सफलता मिलेगी नए घर नए वाहन की चाहिए चेक होगी प्राक्रम खुब रहेगा प्राक्रं में यश्मे व्रीतीchnि होगी घर में कोई शुबकार अस्तर तक जा सकती है दोस्तों कई बार अकेले पन का आपको यह में एहसास भी होगा दोस्तों यह में आपके लिए कई तरह कि संसाधनों की उपलेविदता दिलाने वाला श्मी होगा कुछ शमस्याएं जो आपके लिए लंबे श्मी से आपको परिशान कर रही है परिशानी का कारण बनी हुई थी पिश्में दोस्तों कुछ जो समाधान आपको यह मिल सकता है जो कि आपके लिए काफी कारगर स्वाइद होगा दोस्तों आपको अपनी विचारों को कर्मों में तबदिल करना होगा यह में तभी जाकर आपको शमसा मिलेगा आपको इस बात का विशेज ध्यान रखना है कि जूस्तों आप अपनी बातों से या बोलने के तरीकों से किसी को आहात नौकरें है जोoter करें मिलने के आफार बन रहे हैं जो लोक बिजनस में हैं उन्हें नए सोदों की यह मिंप्राप्ति होगी दोस्तों इन दिना में आप जो हैjesím जो जातक मीडिया मनरंजन ओटो मॉबाइल के छेतर में हैं उनको जोरदार शफलता मिलने की यश में संभावना दिख रही है दोस्तों यश में अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें तो कोई मूवी देखेंगे और दोस्तों अनेक बाते होंगी जो आपके प्यार को यश में बढ़ाए तो आप अपने परिवारे रिस्तेदारों के साथ सेयर कर सकते हैं इसे दोस्तों आपके दिल को शंतूष्टी मिलेगी दोस्तों आपको जिवन साती का पूरा शयोग यश में मिलने वाला है दोस्तों यश में आपकी हेल्थ को लेकर बात करें तो आपको यश में सहत का पू लंबित रहना पड़ेगा जबकि एसा करने से आपको कोई विश्यस लाब होने वाला नहीं है आपके प्रयाश्र गलत दिशा में होने की यश्में संभावना भी बनेगी और दोस्तों आप अधिक गलत कर रहे हैं इसका आपको यश्में एहसास भी होगा आपको जो एकाकी प अधिकारों को वरिष्ट अधिकारियों को पेश करने से पहले सुनुचित करने की आवश्यक्ता होगी ग्रेंजी कहते हैं कि सावधानी प्रुवक लिया गया निरले आपको अपने जोए सुब्रभाइजर्स के सामने शुरुख चीद रखेगा यह सुमें आपके पारिवा पर आप आनन उठा शकेंगे यह सुमें आपका प्रेमी जीवन और प्रेम को लेकर आपकी जो राय है वह जाने के एक्चुग रहेंगे आपको एसी गत्युदियों में शामिल होना चाहिए जो आपके साथी के दिल को छुजाए वह दोस्तों यह में आपकी आर्थिक सितिक और शुक्षा कायम करने के लिए यस में प्रेतर शील भी रहेंगे दोस्तों इन दिनों में मूड श्विंग आपके काम को परतिकुल रूप से प्रभायद भी कर सकता है अपनी उर्जा को सही दिसा में लगाने का आप यस में प्रयांश करें और तयार हो जाएं दोस्तों बूरी आत्तों को छोड़ने के लिए यस सही समय होगा दोस्तों यस में दिमाग को ठंडा रखने और अपना उर्जा अस्तर बनाई रखने के लिए ध्यान करें ग्रेंजी का शिला है दोस्तों यस में जहलाना और खीजना आपकी शेहत भी खराप्स कर सकता है जो है पुरा प्रिलू काम में आपको यस में ठका भी सकता है इसलिए आप मांसिक तनाव भी यस में महसुद करेंगे दोस्तों आप यस में साधानिश्य कारी करें क्योंकि प्यार में पढ़ना यस में आपके लिए दूसरी कठनाईयां खड़ी कर सकती है भागीदार आपके उजनाओं और वैसाई को ख्यालों के प्रति उत्साई होंगे दोस्तों यस में कोई अध्यात्मिक गुरू या फिर बड़ा आपकी जो साहता कर सकता है मुम्किन है कि महरी या फिर काम वाली बाई की तरफ से कोई परिशानी खड़ी हो जिसे आपके वह आपके जिवन साती को तनाव दोस्तों यस में अच्छे स्वास का अनद लेने के लिए आप घर का जो है मध्यस्तान और ब्रमस्तान शाफ कर दें दोस्तों यस में आपको कौन से उपाई को करना चाहिए दोस्तों यस में नोकरी प्राप्ति वह फिर वाइपार में लावे तू फितल के लोटे में गंग की ब्रिद्धी होंगी दोस्तों इसके उपर आपके जो है नोकरी के उफ्षर प्राप्त होंगी और वायपार में भी लाब होगा तो दोस्तों यह उपाज ज़रू करें यह आपके लिए लाबदायक शाबिद होगी